दो इंडियन प्रिकेटर्स जेल में है विराट की आँखे बिलकुल लाल थी हमने तो कहा था मत खेलो लेकिन वो खेला इंडिया गाना चकदे मोमेंट आने वाला है राच पिल्ले ने ऐसा बोला है इस ओल्लम्पिक्स में भी आप मेडल के बारे में सोच सकते हो रोल बंपर कमाल का शॉक अधबुद इसके आगे सारे फेट हैश्टेग अकाश्वाणी वैसे कल आपका बहुत सारा प्लेश चाहिए लेकिन बात करें स्पॉट शिक्सिंग की नाम आप सब को पता है तब क्या होता था आपको कप्तान भी चाहिए आपको बहुत सारे प्लेयर्स चाहिए क्योंकि आप मैच के इवेंच्वल आउटकम आपका जो रिजल्ट है आप उसको बदलना चाहते हैं अब उसको बदलाव करने में आपकी जान निकल जाती है तो अब थोड़ा सा बुकी स्मार्ट हो गए कहने थोड़ा सा बैटिंग असान होगी होगी थोड़ा सा उसका पॉम और शेप बदल गया एड होकिंस ने किताब लिखे वो भी कभी आपको मौका मिलो ज़रूर पढ़िएगा यह पिक्सिंग बैटिंग के बारे में तो अब स्पॉट फिक्सिंग होती है अब स्पॉट फिक्सिंग किया किस बला का नाम है और यह वो बला है जिसके अंदर वो छोटे-छोटे फेजिद होते हैं मैच के अधर ऐसा नहीं कि नो बॉल और वाइड को इस विक्स करने वाला है जी नहीं लेकिन फेज है चार ओवर का फेज जिसके अंदर आप कितने रन देंगे आप कितने विक्स चटकाएंगे इस प्रकार की चीजे जो है वो फिक्स होती है और इवेंच्वल आउटकम पर फरग नहीं पड़ता तो प्रिगेटर के वो कहते हैं अप्रोच करना प्रोच के लोग आपको क्या बताएंगे वो आपको ध्यान में रखना है उसके लिए आँखे कान खुले रखने है तो यही तो बात थी शाकी बहलासन की अप्रोच हुई एक बार नहीं तीन तीन बार हुई लेकिन जनाब ने अप्रोच को इंफॉर्ण नहीं किया एक साल का बैन है और एक साल का सुस्पेंड़ तो यू नो अट इस रीली रीली डॉजी बिजनेस अगर आपने आपको अप्रोच हुई और आपने किसी को नहीं बताया है अब इसमें जो मेरी बड़ी समस्या है ना लेकिन अंतराश्टी क्रिकेट अभी भी थोड़ा सा मुझे लगता है इंसूलेटेड है यह जितने सारे इंसिदेंट्स होते हैं कब से हो रहे हैं इसका मजॉर्टी ओव इंसिदेंट्स अर हापनिंग जब से टीट्वेंटी ली जो छोटी-छोटी लीग्स हैं इसमें संभलना ज़रूरी है संभलना ज़रूरी क्योंकि गौतम गौतम और अबरार काजी यह दो लोग है जो जेल में हैं गौतम तो खैरिन के साथ में खेला हूँ एक्छी और यह करनाठक के विगेट कीपर थे यह अल्मोस इंडिया के बै जो मुझे मिले हैं तो कल कीदी मैंने शांक बाद होट टॉपिक है रजट भाटिया के साथ एसे क्या है ना अकाश की एक एक एंटी-करॉप्शन यूनिट है वो हर साल आपको एडूकेट करते हैं जैसे भी डूमेस्टिक स्टार्ट होने वाली होती है तो एक तरीके से एक क्लास होती है जो आपको अटेंड कर नहीं कर दो कि क्लास का मुझे कुछ चीजे ऐसी है जो थोड़ी सी अजीव सी लगती है एक तो यह है कि मैंने उसमें सिर्फ इंटरस्ट अभी दिखा जब कोई फोटो आती है बंदा जो समझा रहा है वो समझा तो रहा है पर जिस कि आज का कि मैं आपको बहुत बड़ा फैन हूँ मैं आपको यह पें देना चाहता हूं यह बैक देना चाहता हूं इसी तरही के से अप्रोच करते हैं और फिर आपको इंफर्म करना बड़ता है बहुत सारी चीजे यह आप सोचल मीडिया में डाली है आप किसी को यह ना ब जो हमें दिख रहा है, उसके पीछे भी कोई सच हो सकता है, हो सकता है कि वो ब्लाक्मेल किये जाए है, अब ये भी हो सकता है कि वो एसी सिच्वेशन में फस गए हो कि उनको ये करना पड़ा हूँ, देख अकाश, मैं तो अपनी देरी बात बता हूँगा, मुझे याद है 2012 के के लिए खेल रहे हैं, और हमारा मैस था जैपूर के अंदर, काफी टाइम से एक बंदा मेरे को एक अप्रोच करे जा रहा था कि भाईया, मुझे आपसे मिलना है, मैं कॉंट्रेक्ट राता हूँ, अब किसी के कहने पर मैंने का यार बईया देखो ऐसा है, मैं नहीं मिलना चाहता है, बट बाइचांस की बात है कि मेरे साथ एक और अरका था टीम का, उसने मुझे बताया कि यार रजट वो मिलना चाहता है, मैंने का देख यार मैं मिल लेता हूँ, पर मैं शूरिटी नहीं है कि मैं क्या हूँ, कहता है ठीके, जब मैं उसके साथ मिला बैठा, और जो चीजे मुझे बताई हूँ, कि मैं, और उसने क्या था एक रूल था, कि आप थर्टी लैक से उपर ले नहीं सकते हैं, तो उसने मेरे को बताया कि देखी ऐसा है, कि सर हम आपका कॉंट्राट कराएंगे 70 लैक का, मैं आपको साल का 20 लाग रुपे एक्स्ट्रा दोँगा और यह की स्टिंग ऑपरेशन था, जब मैं उस बंदे से मिला, उसके अल्रेडी कैमरा लगा हुआ था, बट मेरे को नहीं पता था, कि कैमरा लगा हुआ है, तो जब मैंने उससे बात की, तो कहते हैं, सर ऐसा है, हम आपको कराएंगे कांट्राट, यह कराएंगे, वह कराए मुझे, और लग भी रहे हैं, तो मैं वह काम करनी सकता, जो अल्रेडी हमें मना है, ऐसा लगा, कि वह जो एप्रोच थी ना, उसमें बहुत सारे नेगेटिव था, और उसके अंदर एप्रोच एक तरीके से उसने यह भी मुझे की, कि सर अगर आप थोड़ा सा अगर आप इ कर दिया, और शाकेबुल-हसन जैसे नहीं किया, और नहीं किया तो भाई चलो, आपने तो नुकसान उसका हुआ, लेकिन अगर जैसे अब आपने बता दिया अपने CSU को, मुझे कि इसने अप्रोच कि और I'm not okay, पर आपका यह सवाल था ना, कि यह सोच थी, यार उसको तो में हिंट हो गया, कि, सर यह ऐसी बात है कि जोगी आप जिनकी बात कर रहे है, ऐसे मेरे को और मेरे दोस्त को अप्रोच किया गया, तो उन्होंने का यार आपने CSU को नहीं बताया, मैंने यार उस टाइम पर ऐसी एजूकेशन नहीं थी, कि आपको बताना है या क्या है, तो जब कोई बच्चा फसता है, और फसने के बाद वो इस चीज को नहीं बताता है, तब तो आप देखते हैं क्या हो रहा है, साकेबुलसन के साथ हुआ, बड़ जब वो इस चीज को एक्सेप्ट नहीं करता है और वो बताता है, तो उसका reward क्या है, उसके acknowledgement क्या है, हमने तो ब बड़ उसका उन लोगों का क्या जिनों ने सीज को एकसेप्ट नहीं किया और कहा कि नहीं है, और जैनूरली बता भी दिया, तो यह बहुत जरूरी हो जाता है, तो उसको ठीक तरीके से रन करो, चलो फिर यह सही है, आप उछ और खा ले यार, देख भाटिया, भर पे आया विराट कोली और रोही चर्मा, कोली के बारे में एक स्टोरी है वैसे, तो बताता हूं आपको, आपको ही बताता हूं, विराट कोली, सब्तर से भी जादा टेस्ट मैचेज, थाइसो से जादा ODIs, करीबन छे हजार से जादा टेस्ट रंस, और ग्यारा हजार से भी जादा O लेकिन वक्त हमेशा एक सा नहीं होता कहानी है साल 2006 की जब विराट केवल 18 साल के ही थे 40 पे बैटिंग करते हुए विराट जब शाम को घर पहुँचे तो देखा विराट के पिता जी जिनका सिरफ एक ही सपना था अपने छोटे से बेटे को बड़ा अक्रिकेटर बनते देखना 18 की उमर में 40 के स्कोर पे विराट नाबाद थे पर जिन आखों ने उनके लिए सपना देखा था वो आखे अब हमेशा के लिए बंद हो चुकी थी पिता जी अब नहीं रहे वो रात विराट की जिन्दिगी की सबसे लंबी रात थी विराट रात भर पापा के सिरहने बैठे रहे शायद उनसे यही बोल रहे थे कि पापा आपका सपना मैं जरूर पूरा करूंगा अगली यह सुभा जब विराट अपना किट बैग उठा कर ग्राउंड की तरफ चल पड़े तो उनकी मा ने उनसे कुछ नहीं पूछा मा को शायद पहली बार उस सफेज जर्जी में क्रिकेटर नहीं बलकि अपने पापा का बेटा दिखा ड्रेसिंग रूम में बैठे सीनियर्स उनको देखकर हैरान हो गए डेली टीम को तो उनकी जरूरत थी क्योंकि करनाटक के खिलाफ दिल्ली की हालत पतली थी जो बच्चा भी कुछ सालों पहले अपने पापा के कंधों पर घूमा करता था आज उसके ही नाजुक कंधों पर दिल्ली की जीत का बोज आ गया था चार विकेट गवा चुके थे और फॉलों बचाना भी मुश्किल लग रहा था विराट चालिस पनाबाद थे और अगर वो भी नहीं खेलते तो फिर दिल्ली की हाल तो तेही थी लेकिन मैच का खयाल किसी की जहन में कहा था सभी की आँखे थोड़ी नम थी क्योंकि कोहली को अभी अभी एक विराट दुख का सामना करना पड़ा था लेकिन जब हौसले आबाद होते हैं तो खिलाडी जिन्दाबाद होते हैं ऐसे में क्या वो बैटिंग करने के लिए तयार थे? वो आँखे रात बर सोई नहीं थी पर शायद इसलिए कि उन आँखों में अब पापा के सपने बसे थे सब के मन में यही एक सवाल था क्या विराट तयार है? विराट बस वही कर रहे थे जो उनके पापा चाहते थे विराट जम कर खेले क्या खूब खेले? मानो उनके पापा स्टेडियम में बैठे हो और उनका यह मैच देख रहे हूँ विराट उन्हें अपने हर एक स्ट्रोक से थैंक्यू बोल रहे हूँ संघर्ष में विराट भले ही अकेले थे पर सफलता में उनके साथ पूरी दिल्ली खड़ी थी पापा की आँखों का सपना आज देश की आँखों का तारा बन चुका है आसू आगे ना उस दिन सुभे हम सब की आँखे भी ना थोड़ी सी नम थी चैनली लेकिन यह तो कोली है अब धनराज बिल्ले ने काया चक्ति इंडिया अपना चांस अलम्पिक्स में बड़ी से हुंदे है तर ऐसा सिर्फ तीसरी बार ही हुआ है कि बहुत में और वुमें साथ में कौलिफाई हुई है अलम्पिक के लिए पिछले दस साल से है ना कौलिफाइंग राउंड बहुत कॉम्पिटिटिव हो गया है विमें होकी के बारे में अगर आप उचेंगे तो मुझे लगता है कि पिछले चार-पाइच साल से अभी विमें होकी बहुत अच्छा काम कर रहा है देखें, USA is one of the best team in the world लेकिन उसको मात देना बहुत बड़ी चुनवती थी हमारे इंडियन मुमेंस टीम के लिए और आप देखेंगे कि वो जो 6th goal Rani Rampal ने मारा था वो Rani Rampal का गोल ने ही हमार को कॉलिफाइ करवाया, हम कह सकते हुए मेंस की बात करें तो बहुत इजी मैच था मैं एक है सकता हुए क्योंकि रश्या को इस बार हमने देखें जो फर्स मैच उन्होंने खेला जो नो डॉट सेकेंड हाफ में थर्ड और फॉर्थ क्वाटर अगर आप देखोगे तो इंडियन टीम खेलना स्टार्ट किया है मैंस परानी रामपाल जो है स्कील पूल होकी खेलती है और एक वंदाना कटा रहे हैं इसले बात में गोलकीपर है सवीता पिछले कहीं सालों से वो खेलते आ रही है उतना एक्स्पीरेंस उसको मिल गया है तो मैं यहीं कहूंगा कि यह चार-पांच लड़कियां हैं जो हिंदुस्तान की होकी को मेडल ताली में ले जा सकते हैं तो क्यों और मेंस टीम के बारे में सर्ट स्रीजेस एस्वी सुनील हर्मनपृत मनपृत जो हमारा कप्तान है एकदम कूल कप्तान है टीम को कैसे लेकर चलना चाहिए वह बहुत अच्छे से अधर बहुत जाता है कि मनपृत में थोड़ी आपकी थोड़ी जलाक है जो लीडर्शिप है उनके और जो खेलने का जुश्ता है मैं खोड़ा ऐग्रेशन ज्यादा दिखाता था फिल्ड पे भी और कप्तानी जब मैं कर रहा था तभी भी कि इंदुस्तान का फिटनेस लेवल बहुत बढ़ गया है बहुत ज्यादा और खास करके मैं ट्रेनर्ज और इना जो उनकी कोचिंग स्ताफ है उनको मैं धन्यवाद देना चाहूंगा कि पावर लाइन पीछे आता है जी जी डिफेंस में हेल्फ करता है और विंगर्स अट बेल्जियम जिसी टीम या अर्जिंटीना वर्ल चैंपियन या वो ओलम्पिक चैंपियन रहे हैं इनके साथ हम लोग कॉंपिट कर सकते हैं लेकिन कंसिस्टनसी होना बहुत ज़रूर है हमारे लिए मैं भी चाहता हूं कि जैसा आपने कहा कि कहां गए वो दिन मैं भी चाहता हूं कि हमारी दुस्तान की ओकी टीम एक बार ओलम्पिक चैंपियन वापस बने वर्ल चैंपियन वापस बने और वो कंसिस्टनसी के साथ में अगर हम खेलते रहें चार-पांच साल कंटिनूजली तो मुझे नहीं लगता है कि वो दूर वो टाइम बहुत क्योंकि जैसी टीम है पिछले चार-पांच साल से एक साथ है मेरा तो मानना है कि मैच बाए मैच खेलते जाहिए आप और रिजल्ट के बारे में सोचो मत कि आज क्या होगा क्या नहीं इफ यॉर गूड इनाफ रिजल्ट विल कम आटोमेटिव चलिए यह तो धीपिर आज की आकाश मानी फिर जो आपका फीड़ बैक है जो कल भी बहुत सा रहा है था मैं सारो हूँ आज भी बहुत सा रहा है और कल तो खेर आपके पास कुछ खास आने वाला है क्योंकि मेरे यार दोस्त आने वाले है यार मता मेरे सेर कॉमेंटरी पार आपको बच्चे वो खेलते होए चलो वेल डन सामने वाले पैर को थोड़ा सा खोला और चौका वाच्च तबॉल क्लोजली एंद दाट्स वाच यह देड़